अस्सलाम वालेकुम this is Aqsa Mehmood and welcome to my channel. मेरे पास एक कमेंट रिसीव हुआ है, जिन्होंने बताया है कि उनका vbac अचीव हुआ है और जब उन्होंने vbac का डिसीजन लिया तो किसी का भी पॉजिटिव सजेशन या सपोर्ट नहीं मिला। सब मोरल डाउन करने वाले ही आंसर मिले कि normal delivery आपको पता भी है कितनी पेनफुल होती है। इवन मेरा बेटा फ़र्स्ट बेटा थ्री इयर्स का है, फिर भी डॉक्टर ने मना किया कि नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता आफ्टर c section मेरा नॉर्मल। बट बस आपका एक पॉजिटिव वीडियो देख के मैंने ख़ुद को मेंटली और फिज़िकली प्रिपेयर किया। Big big thanks to you and Allah कि मेरा normal delivery से बेबी हुआ and we both are fine, thanks. इस कमेंट के बारे में कुछ भी कहने से पहले मैं एक और कमेंट पढ़ना चाहूँगी। रोज़ी आर के नाम से ये कमेंट मुझे रिसीव हुआ है। ये बहन कहती हैं, मेरा भी पहला c section हुआ था जो कि डॉक्टर ने वक्त से पहले ही कर दिया था। operation का तजुर्बा इतना इतना ख़तरनाक था कि इस बार सेकंड प्रेगनेंसी में अल्लाह से बस नॉर्मल की दुआ मांगी थी और अल्हम्दुलिल्लाह उसने कबूल कर ली। मैंने भी Aqsa Mehmood की तरह vbac के बारे में इंटरनेट से इंफॉर्मेशन हासिल की, अक्सा की वीडियोस भी देखी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से सक्सेसफुल vbac हो गया। इन दोनों बहनों को मैं पर्सनली नहीं जानती, ना मैंने इनको कभी देखा, ना इन्होंने मुझे कभी देखा। बस एक कनेक्शन है हम सब के दरमियान। जब से मुझे ये कमेंट्स रिसीव हुए हैं, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा ये चैनल बनाने का मकसद पूरा हो गया है। इन लोगों ने मुझसे कोई पर्सनल एडवाइस नहीं ली, कोई कंसल्ट नहीं किया मुझसे, बस मेरी वीडियोस देखी हैं और मुझे नहीं पता इन लोगों ने कैसे हिम्मत की है। कोई भी इंसान जब एक चीज़ ठान लेता है ना, ये सिर्फ मेंटल टफनेस की बात है, इसमें मेरा कोई भी कमाल नहीं है। मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ एक लड़की की। एक लड़की थी, उसका नाम था विल्मा रॉडल्फ। वो इमेच्योर पैदा हुई थी। 22 बहन भाइयों में उसका ट्वेंटी नंबर था। 22 बहन भाई थे। फादर ने दो शादियाँ की थीं। अपने बचपन में ज़्यादातर वो बीमार रही है। पाँच साल के करीब जब वो पाँच साल की हुई है तो उसे बुखार इतना तेज़ हुआ पोलियो की वजह से। बाद में उसकी ट्रीटमेंट वगैरह हुई तो वो पोलियो से तो रिकवर हो गई, लेकिन लेकिन उसका बायां पाँव पैरालाइज हो गया था, वो चल नहीं सकती थी। तो वो लेग ब्रेसेस की सहारे चलती थी। बारह साल तक वो इसी तरह चलती थी। अमेरिका में वो लोग रहते थे, अफ्रीकन थे, वहाँ मेडिकल केयर कम थी अफ्रीकन्स के लिए। तो उसने उस वक्त सोचा कि मैं चल नहीं सकती, डॉक्टर ने मुझे मना कर दिया है कि अब आप पूरी ज़िंदगी नहीं चल सकती, लेकिन मैं उनको गलत साबित करके दिखाऊंगी। उसने खुद से हिम्मत की, अपनी मेंटल पावर को स्ट्रॉन्ग किया। उसने फैसला कर लिया था कि वो डॉक्टर्स को गलत साबित करके दिखाएगी, सिर्फ चलेगी नहीं, भागेगी और ऐसा भागेगी कि वर्ल्ड चैम्पियन बनकर दिखाएगी। उसकी इस हिम्मत को उसकी माँ ने भी सपोर्ट किया, उसका इलाज करवाया, रोज़ लेके जाती थी उसे।
ऑर्थोपेडिक शू होता है उसको पहन के फिर वो चलना सीखा उसने। दिन में चार मरतबा उसके पैरों का मसाज होता था, उसके बहन भाइयों की ये ड्यूटी थी। फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता लेग ब्रेस और ऑर्थोपेडिक शू के बगैर चलना सीखा और 20 साल की उम्र में वो world record holder Olympic champion बन गई थी। ये सब उस कमज़ोर सी लड़की ने कैसे अचीव किया? वो तो इतनी पढ़ी लिखी भी नहीं थी, होम स्कूलिंग हुई थी उसकी। अपनी हर वक्त की बीमारी की वजह से वो स्टार्टिंग में स्कूल भी नहीं जा सकी थी। उस कमज़ोर सी लड़की ने डॉक्टर्स को गलत साबित करके दिखाया, सिर्फ और सिर्फ अपनी मेंटल टफनेस की वजह से। आप लोग जो मुझसे बार बार पूछती हैं, मैम हमारा फर्स्ट c section हुआ है, क्या बाद में दूसरा नॉर्मल हो सकता है? डॉक्टर्स तो कहते हैं कि तीन साल के बाद भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होते हैं। ये बात तो मैं अपनी लास्ट वीडियो में प्रूफ के साथ कह चुकी हूँ कि डॉक्टर्स हमेशा सही भी नहीं होते हैं। जब मैं vbac अचीव करना चाहती थी तो मेरी डॉक्टर ने मुझे साफ मना कर दिया था कि आप कल ही एडमिट हो जाएं, अपना सीज़र करवा लें, आपका यूट्रस रप्चर हो जाएगा। बट मैं डिसाइड कर चुकी थी कि मुझे सीज़र नहीं करवाना, मुझे normal delivery ही करवानी है। हाँ, मेरे पास एक कमेंट आया कि आप लकी हैं कि आपने vbac अचीव कर लिया, लेकिन आप लोगों को मिसलीड कर रही हैं, मिसगाइड कर रही हैं, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं। तो वो बात मैं मानती हूँ कि कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं और वो कॉम्प्लिकेशंस हमें पहले से मालूम होती हैं, जैसे कि प्लासेंटा प्रीविया, डायबिटीज़, शुगर वगैरह, ब्लड प्रेशर का कोई इशू है। मुझे इनमें से अल्हम्दुलिल्लाह कोई इशू नहीं था, इसलिए मैं हंड्रेड परसेंट श्योर थी। मेरा सवा दो साल का गैप था, तीन साल का भी गैप नहीं था, बट मैं श्योर थी कि मेरा हो सकता है। जिस डॉक्टर के पास गई थी उस डॉक्टर ने साफ मना कर दिया था कि हम आपका नॉर्मल नहीं करवा सकते, तीन साल का गैप नहीं है। बट मैंने उन सबको गलत साबित करके दिखाया अपनी मेंटल टफनेस की वजह से। मैं ये नहीं कह रही कि आप अपनी जान पर खेल के ये सब कुछ करें। कुछ केसेस में वाकई ऐसा होता है कि normal delivery नहीं हो सकती है, जिसमें हड्डी का छोटा होना, प्लासेंटा प्रीविया वगैरह, ये सब मैंने आपको अभी बताया है। और एक सीक्रेट बात बताऊं, हमसे ज़्यादा डॉक्टर डर रहा होता है। जब वो देखता है ना कि पेशेंट खुद डर रही है तो उसके लिए तो और आसानी हो जाती है, ज़्यादा पैसों में कम वक्त में वो फटाफट c section कर देता है। तो नेक्स्ट टाइम जब आप मुझसे सवाल करें कि मेरा नॉर्मल हो सकता है c section के बाद, तो ये सवाल आप अपने आप से खुद करें कि क्या मैं ये कर सकती हूँ। अगर जवाब हाँ आता है तो आप बिल्कुल कर सकती हैं। उम्मीद करती हूँ कि मेरी बातें आपको समझ आई होंगी। मैं क्या डॉक्टर्स कुछ नहीं कर सकते जब तक आप कुछ नहीं कर सकती। जाते जाते एक लड़की की स्टोरी सुनाना चाहती हूँ मैं। उस लड़की ने अपनी vbac स्टोरी लिखी। उसने कहा कि मैं फुल पेन्स में हॉस्पिटल गई थी, नर्सेज मुझे देख के फ़ौरन operation की तैयारी करने लगी, डॉक्टर को कॉल कर दी और मुझे रिलैक्स होने को कहा कि आराम से लेट जाओ, कोई पुश करने की भी ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर अभी आती होगी, तुम्हारा c section हो जाएगा। पहला भी सीज़र हुआ था। तो वो लड़की अपनी स्टोरी में लिखती है कि नर्सेज तैयारी कर रही थी सीज़र की और मैं यहाँ पुश कर रही थी और बग़ैर किसी की हेल्प से मेरी normal delivery हुई और नर्सेज हैरान रह गई थी। उस लड़की का मुझे नाम याद नहीं है, हमारे जैसी वो एक लड़की थी। फेसबुक पर उसने एक ग्रुप में अपनी ये स्टोरी शेयर की थी, तो मैंने वहाँ से ये स्टोरी पढ़ी थी।
सो आई होप वीडियो पसंद आई होगी। इस उम्मीद के साथ मिलते हैं इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Be healthy, be strong.